नमस्कार, good afternoon to you all. कैसे आप सभी लोग? तो आशा करता हूं सभी लोग स्वस्थ होंगे और सबकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। तो एक बार पुनः आप सभी के समक्ष स्टैटिक जीके का सेशन लेकर मैं उपस्थित हो चुका हूं। आप सभी भी जल्दी से जल्दी उपस्थित हो जाएं और साथ ही साथ जो जहां कहीं भी जुड़े हो एक बार सभी लोग सेशन को शेयर भी कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पर उपस्थित हो सके। सभी को गुड आफ्टरनून। तो सभी एक बार सेशन को शेयर करें, अपने स्तर पर लाइक भी करें ताकि बड़े स्तर पर लोग जुड़ सकें। और फिर शुरुआत करते हैं। जैसे कल हमने एक टॉपिक कंप्लीट किया था, वैसे ही आज भी स्टैटिक जीके का एक टॉपिक आपकी कंप्लीट होगी, ठीक है ना, जहां से एक बार नहीं कई बार और बार बार आप सभी के प्रश्न पूछे जाते रहे हैं, उन सबको आज हम कवर करने वाले हैं, ठीक है ना। चलिए सभी को गुड आफ्टरनून, सभी को गुड आफ्टरनून। चलिए तो प्रारंभ करें, सेशन की शुरुआत करें। तैयार हैं सभी लोग? चलिए तो स्टार्ट करते हैं, सेशन की शुरुआत करते हैं एक मोटिवेशनल कोट के माध्यम से कि भाग्य के दरवाजे पर सर पीटने से बेहतर है, भाग्य के दरवाजे पर सर पीटने से बेहतर है कर्मों का तूफान पैदा कर दें, दरवाजे अपने आप ही खुल जाएंगे, ठीक है ना। तो इससे बढ़िया है हम बार बार मांगते हैं, है ना, कि मेरे भाग्य में है, मेरे भाग्य में है, मेरे भाग्य में है, या मेरे भाग्य में नहीं था तो हमें प्राप्त नहीं हुआ। इससे बढ़िया क्या है, उस चीज को प्राप्त करने के लिए इतना ज्यादा मेहनत कर दो, इतना दम लगा के मेहनत कर दो कि भाग्य के दरवाजे ऑटोमेटिक ही खुल जाएं। तो ऐसे तूफान लेकर चली आनी है। और आइए सेशन की शुरुआत करते हैं। आज का पहला प्रश्न है ना कि राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात कितना होता है, ठीक है ना। What is the ratio of length and width of the national flag. चलिए आज भारत की राष्ट्रीय प्रतीक जो है, इन प्रतीक से क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं और क्या-क्या भविष्य में और आ सकते हैं, सब कुछ आज आपको यहां पर देखने को मिलेगा। तो सभी लोग बताएंगे कि भारत का राष्ट्रीय प्रतीक जो है इसका अनुपात कितना होता है। तीन अनुपात दो, एक अनुपात तीन, चार अनुपात दो या फिर दो अनुपात तीन। चलिए देखते हैं कितने लोगों का यहां पर सही उत्तर आता है। चलिए बहुत बढ़िया, है ना, डी के साथ, है ना, डी और बी दोनों जा रहा है, दोनों में बहुत ज्यादा फर्क नहीं है, है ना, बी नहीं है ना, बी तो होगा ही नहीं, वन अनुपात थ्री है ना, वन देखा जाए, ठीक है, बहुमत जो है गलत जा रही है, ठीक है ना, बहुमत जो है गलत जा रही है। प्रश्न को थोड़ा सा समझना है, बहुत ये आसान प्रश्न है और हम इतना ज्यादा आसान मान लेते हैं कि हम उसमें गलती कर जाते हैं। यही चीजें तो नहीं करनी हमें। एक गलती मतलब हम हजारों बच्चों से पीछे चले जाते हैं। एक गलती का मतलब एक नंबर जो है निगेटिव में है ना, एक क्वेश्चन जो है हमारा निगेटिव में चला जाएगा, वन फोर्थ निगेटिव चला जाएगा, ठीक है ना। तो हमें ऐसी छोटी छोटी गलतियां नहीं करनी है। अगर हम भारत के ध्वज की बात कर लें तो इस तरीके से है ना, भारत का ध्वज इस तरीके से है, ठीक है, भारत का ध्वज जो है ये इस तरीके से है। और प्रश्न क्या पूछा है, लंबाई और चौड़ाई का अनुपात, तो इसे हम लंबाई बोलते हैं, है ना, और इसे हम चौड़ाई बोलते हैं, और इसका अनुपात पूछा है तो ये तीन होता है, तो ये आपका दो होता है। तो क्या हो जाएगा आपका यहां पर लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या होगा, अब बताएं सभी लोग, है ना, अब सभी लोग बताएं इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। अब गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना, अब यहां पर गलती नहीं होनी चाहिए। चलिए अब बिल्कुल बढ़िया, देखिएगा यहां से कई सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। सबसे पहले इसका उत्तर देख लीजिएगा, ऑप्शन ए जो है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा, थ्री इंटू टू, यानी कि लंबाई और चौड़ाई का अनुपात पूछ रहा है, तो पहले हम यहां पर लंबाई बताएंगे और फिर चौड़ाई बताएंगे, तो ये हो जाएगा ना हमारा अनुपात, ठीक। अब देखिएगा तिरंगा की बात करें, क्या क्या प्रश्न यहां से पूछा जाता है। सबसे पहली बात करें कि तिरंगा का डिजाइन किसके द्वारा किया गया है ना, जो हमारी भारतीय तिरंगा, इसका डिजाइन किसके द्वारा किया गया है, तो डिजाइन करने वाले व्यक्ति का नाम था पिंगली वेंकैया। लिख लीजिएगा यहां पर क्या चीज, पिंगली वेंकैया। साथ में आप सभी लोग लिखते हुए चलेंगे क्योंकि यहां से प्रश्न कई बार आपके पूछे गए। तो पिंगली वेंकैया जो है इनके द्वारा तिरंगा का डिजाइन किया गया था, ठीक है ना, तिरंगा का डिजाइन किया गया था। इसका अनुपात आपका तीन अनुपात दो है, ठीक है। आइए बात करते हैं आगे, है ना। अगला प्रश्न भी आपके तिरंगे से ही है कि संविधान सभा ने तिरंगा को राष्ट्रीय ध्वज के रूप में कब अपनाया था? When did the Constituent Assembly adopt the tricolor as the national flag? इसका उत्तर क्या होगा सभी लोग बताएंगे। संविधान सभा के द्वारा तिरंगा को राष्ट्रीय ध्वज के रूप में कब अपनाया गया था, बताएंगे सभी लोग। देखिए सुबह वाली क्लास जो है रात में तो शेड्यूल था, और जैसा कि आप सभी को पता है कि मैं तीन बजे सुबह उठ के ही लेक्चर बनाता हूं। मैं लेक्चर बना के प्रिपेयर करके सब कुछ सेटअप करके मैं क्लास लेने के लिए जैसे ही गया, यूट्यूब से मेरा सुबह की क्लास हटा दी गई थी।
अब आप सबको पता ही है कि धीरे धीरे प्रोग्रेस जारी है मुझे अड्डा से हटाने के लिए, तो अब इस संदर्भ में अब जो भी करें, है ना, ये भी अब सुबह तीन बजे उठ के एक तो नींद खराब करना, उतनी मेहनत करना, उसके बावजूद भी आपकी क्लास जो रात में लगी थी हटा देना क्या दर्शाता है, ठीक है ना। मैंने कुछ नहीं बोला, कोई दिक्कत नहीं है। फिर अभी की क्लास में लगाने से पहले सोचा कि पहले चेक कर लेता हूँ है कि नहीं, नहीं तो सुबह जैसे मेहनत होगी और फिर क्लास नहीं होगी, तो अभी क्लास थी तो मैंने स्टार्ट कर दिया, ठीक है ना। तो देखिए धीरे धीरे प्रोसेस जारी है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। जीवन में कठिनाइयां आती रहती है, अगर जीवन एक लय से चले अर्थात उसका मतलब मृत्यु होता है, है ना। अप डाउन जीवन में आते रहते हैं और जो इससे लड़ गया वो समझो कि तर गया, ठीक है ना। चलिए इसका उत्तर क्या हो जाएगा, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, ठीक है ना। चलिए बी के साथ सभी लोग जा रहे हैं जो कि बिल्कुल सही उत्तर है। अगर हम भारतीय तिरंगे की बात कर लें तो हमारी संविधान सभा के द्वारा इसे 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था। तो ये डेट आप सभी लोग याद रखिएगा, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा के द्वारा भारत के तिरंगे को अपनाया गया था। अगर हम बात करें तिरंगा की, है ना, तिरंगा की बात करें तो इसमें अगर हम रंग की बात करें तो आप सभी को इसमें तीन रंग दिखाई देता है और इन तीन रंगों से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। सबसे ऊपर जो है वो है केसरिया, सबसे ऊपर क्या है, केसरिया है। और केसरिया का मतलब क्या होता है, केसरिया किसको इंडिकेट करता है, तो हमारे देश की ताकत, साहस, बलिदान, इन सभी को इंडिकेट करता है हमारा केसरिया रंग। उसके नीचे देखा जाए तो यहां पर आपको सफेद रंग दिखाई देगा बीच में, बीच वाली पट्टी जो हमारे देश में शांति जो है, सत्य है, इन सभी को संकेतित करता है। उसके बाद तीसरा नीचे क्या है, हरा है, और हरा जो है उर्वरता, उर्वरता को क्या है, प्रतीक है, फर्टिलाइजेशन का। तो ये देश की शुभ है ना विकास और उर्वरता का प्रतीक के रूप में आप सभी को हरा रंग यहां पर देखने को मिलता है। और बाकी जो सफेद पट्टी है इसके बीच में आपको एक चक्र दिखाई देगा, इस चक्र में कितनी, तो 24 तिल्लियां है, कितनी, 24 तिल्लियां है। और ये भी प्रश्न जो है बिहार पुलिस में पूछा गया है। तो ऐसे भी प्रश्न पूछे जाए कोई भी आपका गलत नहीं होना चाहिए। तो सब कुछ हमने देख लिया। डिजाइन जो है, है ना, भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा के नाम से जाना जाता है। डिजाइन जो है पिंगली वेंकैया के द्वारा किया गया है। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा के द्वारा इसको अपनाया गया था। इसकी लंबाई चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है। तीन रंग, केसरिया, सफेद और फिर हरा, और फिर इसमें देखिए बीच में जो चक्र है उसमें 24 तिलिया है। ये सारी डेटा याद रखिएगा, सारे के सारे प्रश्न आप सभी के पूछे गए हैं, ठीक है ना।
चलिए देखिए, बस जब तक है तब तक धमाका तो मचाए रहेंगे, बस आप सभी लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अगला क्वेश्चन कि राष्ट्रीय पक्षी मोर का वैज्ञानिक नाम क्या है? हमारी राष्ट्रीय पक्षी क्या है? हमारी राष्ट्रीय पक्षी है मोर, और पूछा जा रहा है कि इस मोर का वैज्ञानिक नाम क्या है। What is the scientific name of the national bird peacock? चलिए बताइएगा, जो हमारा यहां पर आप राष्ट्रीय पक्षी है मोर है, इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? ऑप्शन आप सभी के समक्ष है, सभी लोग इसका उत्तर दीजिएगा। यह वैज्ञानिक नाम से आपने देखा होगा, बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, और स्टेटिक जीके का ये पार्ट है, इसको हम छोड़ ही नहीं सकते, ठीक है ना। चलिए, कुछ लोग ए के साथ जा रहे हैं और कुछ लोग डी के साथ जा रहे हैं, है ना। दो यहां पर उत्तर आ रहा है, कुछ ए और कुछ डी, ठीक है ना। आइए देखते हैं इसके सही उत्तर की बात करें। सबसे पहली बात कि भारत की राष्ट्रीय पक्षी जो है वो मोर है, और इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है पावो क्रिस्टेटस, है ना। पावो क्रिस्टेटस जो है ये हमारे राष्ट्रीय पक्षी जो मोर है, इसका क्या है, वैज्ञानिक नाम है। तो क्या याद रखेंगे, पावो क्रिस्टेटस, पावो क्रिस्टेटस। अब बात करें कि इसे राष्ट्रीय पक्षी के रूप में कब घोषित किया गया। अगर हम मोर की बात करें, है ना, तो मोर को हम यहां पर कहें कि राष्ट्रीय पक्षी के रूप में, है ना, राष्ट्रीय पक्षी के रूप में कब घोषित किया गया? आप सभी लोग कमेंट करके भी बताएं कब घोषित किया गया, ठीक है ना। राष्ट्रीय पक्षी के रूप में कब घोषित किया गया? तो आप सभी लोग याद रखेंगे 26 जनवरी 1963 को। कब? तो 26 जनवरी 1963 को मोर को राष्ट्रीय पक्षी के रूप में घोषित किया गया, जिसका वैज्ञानिक नाम है पावो क्रिस्टेटस, ठीक है। ये डेटा याद आप सभी लोग रखेंगे, ठीक है। बढ़िए आगे, अगला क्वेश्चन कि राष्ट्रीय फूल कमल का वैज्ञानिक नाम क्या है? What is the scientific name of the national flower lotus? चलिए बताएंगे सभी लोग। ऑप्शन आप सभी के समक्ष है, Tagetes species, Nelumbo nucifera Gaertn, Jasminum या लिलियम लेसिफोलियम। चलिए बताइएगा इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। जो हमारी राष्ट्रीय फूल, राष्ट्रीय फूल क्या है? कमल है। कमल को हमने राष्ट्रीय फूल के रूप में घोषित कर रखा है, इसका वैज्ञानिक नाम क्या हो जाएगा? चलिए सभी लोग उत्तर दें और साथ ही साथ सभी सेशन को लाइक और शेयर अवश्य ही करें, है ना। तो सभी को सेशन को लाइक शेयर करना है, जब तक है तब तक तो धमाका करना है, है ना, ताकि उनको भी लगे कि जिसको हमने भेजा है, है ना, शायद हमने गलती किया है, ये एहसास दिलवा के जाने हैं, ठीक है ना।
चलिए बी के साथ सभी लोग जा रहे हैं, Nelumbo nucifera Gaertn, Nelumbo nucifera Gaertn, और ये जो है ये बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है ना। हमारी राष्ट्रीय फूल क्या है? हमारी राष्ट्रीय फूल है कमल, और इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? Nelumbo nucifera Gaertn, Nelumbo nucifera Gaertn, Nelumbo nucifera Gaertn, सभी लोग याद रखेंगे, ठीक। अगला प्रश्न कि भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है? Which is the national tree of India? आम का पेड़, नीम का पेड़, पीपल का पेड़ या फिर बरगद का पेड़। चले बताएंगे सभी लोग कि भारत का राष्ट्रीय वृक्ष निम्न में से कौन सा है। ग्रीन जो है उर्वरता का है ना, उर्वरक जो उर्वरता जो होती है ना, उर्वरता का प्रतीक है झंडे में, ठीक है ना। हमारे देश क्या है, हरियाली पूर्ण है, ठीक है ना। उसके आधार पर हम जो विकास करते हैं, समृद्धि करते हैं, इन सभी का प्रतीक हमारा ग्रीन कलर हो जाता है। चलिए यहां पर क्या होगा, चलिए सी और डी है ना। फिगर क्लियर नहीं, क्लियर तो है, कितना क्लियर दिख रहा है मेरे सामने स्क्रीन में। थोड़ा सा आप लोग डेटा जो है, डेटा को 360 कर लीजिए, 240 पर चलाएंगे तो कहां से क्लियर दिखेगा, दो 360 कर लीजिए, 360 पर भी बहुत कम एमबी लगता है और उस पर आप सभी लोग देखा कीजिए, क्योंकि दिन भर में क्लास ही क्लास करनी है और उतनी डेटा हमारे पास है नहीं, तो हमें बचाना भी पड़ जाता है। चलिए यहाँ पर सी और डी के साथ सभी लोग जा रहे हैं। कुछ लोग पीपल का पेड़ कह रहे हैं, कुछ लोग बरगद का पेड़ कह रहे हैं, लेकिन अगर हम बात करें राष्ट्रीय वृक्ष का, तो राष्ट्रीय वृक्ष के रूप में हमने बरगद के पेड़ को क्या किया है, शामिल किया हुआ है। तो बरगद का पेड़ जो है, है ना, जिसे हम अंग्रेजी में बनियान ट्री बोलते हैं, बनियान ट्री जो है ये हमारा क्या है, नेशनल ट्री है, राष्ट्रीय हमारा क्या है, पेड़ है। आप सभी लोग याद रखेंगे। तो राष्ट्रीय वृक्ष क्या हो गया, बरगद का पेड़ हो गया। अब बात करें, इसका भी तो पूछेगा कि ये जो बरगद का पेड़ है, है ना, बरगद का पेड़, इसका वैज्ञानिक नाम क्या है, बरगद का पेड़ है ना, इसका वैज्ञानिक नाम क्या है, बताएंगे सभी लोग, इसका वैज्ञानिक नाम क्या है। तो बरगद के पेड़ का वैज्ञानिक नाम अगर हम देखें तो इसको हम बोलते हैं फाइकस वेनगेलेसिस। क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं फाइकस। एक क्या हो गया, फाइकस हो गया। फिर यहां पर वेनगेलेसिस, क्या चीज, वेनगेलेसिस, ठीक है ना। तो ये बरगद का पेड़ जिसे हम राष्ट्रीय वृक्ष के रूप में घोषित किए हुए हैं, इसका वैज्ञानिक नाम है फाइकस वेनगेलेसिस। अंग्रेजी में इसी को क्या बोलते हैं, बनियान ट्री बोलते हैं ना, बनियान ट्री बोलते हैं। और आप सभी को पता ही है कि भारत में बरगद के पेड़ का क्या महत्ता है, हिंदू धर्म से विशिष्ट स्तर पर जुड़ा हुआ है, विभिन्न प्रकार के पूजा पाठ जो है इस पेड़ से जुड़े हुए हैं। और साथ ही साथ कहा जाता है कि ये यक्ष से पूर्णतः जुड़ा हुआ है। यक्ष का जुड़ाव जो है वो आपके बरगद के पेड़ से है, इसीलिए इस पेड़ को यक्षवास भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? यक्षवास, यानी कि जहां पर यक्ष का वास होता है उसे यक्षवास कहा जाता है। यक्ष तरु भी इसको कहा जाता है, यक्षवारुक भी इसी पेड़ को कहा जाता है। तो राष्ट्रीय वृक्ष हमारा क्या हो गया? बरगद का पेड़ हो गया, जिसका वैज्ञानिक नाम फाइकस वेनगैलेसिस हो गया। क्या हो गया? फाइकस वेनगैलेसिस, ठीक है ना। आइए बढ़ते अगले प्रश्न की ओर। अच्छा, ये उत्तर मैंने बताया दिया, चलिए बताइए फटाफट कि भारत का राष्ट्रीय वृक्ष का वैज्ञानिक नाम क्या है। तो राष्ट्रीय वृक्ष हमने यहां पर देख लिया बरगद, बरगद, ठीक है ना। तो यहां पर क्या हो गया? बरगद जो है यह हमारा राष्ट्रीय वृक्ष हो गया और इसका वैज्ञानिक नाम तो अभी हमने बात किया यहां पर फाइकस बेंगालेंसिस, है ना। फाइकस बेंगालेंसिस जो है ये इसका क्या हो जाता है? वैज्ञानिक नाम हो जाता है। आशा करता हूं यहां तक सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा। बढ़े आगे, बढ़े आगे। तो सेशन को शेयर नहीं किया जा रहा है ना, दो चार दस दिन का मेहमान हूं भैया, थोड़ा शेयर वेयर कर दो, मजा आ जाए, ठीक है ना। ये वो टॉपिक है जहां से बार बार बिहार पुलिस bihar daroga में सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता रहा है, है ना। एक क्वेश्चन तो यहां से पूछ ही लिया जाता है, ठीक। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कह रहा है कि भारत का राष्ट्रीय गान जन गण मन के रचयिता कौन है। और आप सभी ने देखा होगा ये एक बार नहीं, कम से कम विभिन्न एग्जामों की बात कर ले तो 20 से ज्यादा बार ये प्रश्न आप सभी से पूछे जा सक जा चुके हैं, ठीक है ना। कि भारत का राष्ट्रीय गान जिसे जन गण मन कहा जाता है, इसके रचयिता कौन है? Who is the author of India's national anthem Jana Gana Mana? और ऑप्शन है आपका लाल बहादुर शास्त्री, पंडित जवाहरलाल नेहरू, रविंद्रनाथ टैगोर या फिर बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। चलिए बताइएगा इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। राष्ट्रीय गान। चलिए बहुत बढ़िया, यहां पर है ना, यहां पर किसी की गलती नहीं है, बहुत बढ़िया, ठीक है ना। सही उत्तर क्या है इसका? सही उत्तर है रविंद्रनाथ टैगोर, है ना। रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा पहली बार कई सारे क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या क्या। सबसे पहले देखिएगा, ये जो जनगण मन अधिनायक जय है, पहली बार जिस भाषा में इन्होंने लिखा वो किस भाषा में? तो बंगाली भाषा में, है ना। तो सबसे पहले बंगाली भाषा में इसको लिखा गया रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। तो आइए इससे संबंधित कुछ जानकारी हम यहाँ पर बात करें किस चीज की, राष्ट्रगान की हम बात कर रहे हैं। तो राष्ट्रगान हमारा क्या हो गया?
जन गण मन, है ना, जन गण मन, ये हमारा क्या हो गया, राष्ट्रगान हो गया। लिखने वाले कौन, तो रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है ना, रविंद्रनाथ टैगोर जो है, रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया। और किस भाषा में, तो बंगाली भाषा में इसको लिखा गया, ठीक है। उसके बाद पूछा जाता है कि इसके गायन अवधि कितनी है ना, गायन अवधि कितनी है, यानी कि कितने देर में इसको गाना होता है, तो बावन सेकंड में, ठीक है ना, बावन सेकंड में इसको पूरा यहां पर गाना होता है। बात करें कि इसको संविधान सभा ने कब अपनाया, है ना, संविधान सभा की बात कर लें तो संविधान सभा के द्वारा कब अपनाया गया है ना, कब अपनाया गया, अगर ये पूछे तो याद रखेगा गणतंत्र दिवस से दो दिन पहले, यानी कि 24 जनवरी 1950 को, ठीक है ना। तो लिख लीजिएगा, संविधान सभा के द्वारा इसे 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया, ठीक है ना, 50 को अपनाया गया, याद आप सभी लोग रखेंगे, ठीक है ना। तो 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया। कई बार क्वेश्चन ये पूछा गया है कि पहली बार इसे कब गाया गया था, ठीक है ना। तो अगर ये प्रश्न पूछे कि पहली बार कब गाया गया था, तो आप सभी लोग याद रखेंगे, है ना, 27 दिसंबर 1911। कब? तो 27 दिसंबर 1911। इस दिन क्या, तो कलकत्ता में देखा जाए तो कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था, इसी अधिवेशन में पहली बार इसको गाया गया था और हिंदी और बंगाली दोनों ही भाषाओं में इसको गाया गया था, ठीक है। तो इतनी डेटा याद रखेंगे, कोई भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें रविन्द्रनाथ टैगोर ने इसे लिखा हुआ है, है ना। गायन अवधि बावन सेकेंड, संविधान सभा ने इसे 24 जनवरी 1950 को अपनाया और पहली बार 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता के कांग्रेस के अधिवेशन में इसे गाया गया था। हिंदी और बंगाली दोनों ही भाषा में गाया गया था, ठीक है ना। बढ़े आगे, आइए बढ़ते अगले प्रश्न की ओर। अशोक स्तंभ के शीर्ष भाग को राष्ट्रीय भारत सरकार द्वारा, फिर से पढ़ता हूं, अशोक स्तंभ के शीर्ष भाग को भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में कब अपनाया गया था? When was the top portion of the Ashoka pillar adopted as the national emblem by the government of India? और ऑप्शन है आपका 15 अगस्त 1947, 26 नवंबर 1949, 26 जनवरी 1950 या फिर 26 जनवरी उन्नीस सौ बावन। क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर बताएंगे सभी लोग, ठीक है ना। अब ये प्रश्न जो है ये राष्ट्रीय प्रतीक से है, है ना, राष्ट्रीय प्रतीक से, ठीक है ना, राष्ट्रीय प्रतीक से प्रश्न है। चलिए बताएंगे सभी लोग इसका उत्तर क्या हो जाएगा। चलिए बताएं सभी लोग।
चलिए उत्तर आने स्टार्ट हो गए डी और बी, है ना। बी भी आ रहा है, बी अर्थात 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास और डी अर्थात 26 जनवरी उन्नीस सौ बावन, ठीक है ना। आइए देखते हैं इसका सही उत्तर क्या है। देखिएगा, अशोक के बारे में सभी ने पढ़ा होगा, है ना, और अशोक का जो उसके समयकाल में कला रहा, इसके समयकाल में तो आप सभी ने पढ़ा होगा अशोक के द्वारा स्वतंत्र पिलर जो हैं, है ना, इंडिपेंडेंट पिलर जो हैं वो स्थापित किए गए। और ये पिलर्स बहुत बड़ी आकृति की, लगभग 40 से 50 फीट तो इसका बेस था, और इसके ऊपर देखें तो कुछ ना कुछ यहाँ पर इसके ऊपर मूर्ति जैसे चित्र यहाँ पर रहती थी। ये क्या है? तो ये इसके साम्राज्य का प्रतीक हुआ करता था। साथ ही साथ इस पर देखा जाए तो जनता के लिए, अधिकारियों के लिए कुछ इंस्क्रिप्शन भी, लेख भी लिखे जाते थे, है ना, जिसके माध्यम से जनता को आदेश दिया जा रहा हो या जनता से कुछ रिक्वेस्ट किया जा रहा हो। और यहां पर इसी को देखा जाए तो सारनाथ में आप सभी को पता है कि सारनाथ में जो रखा गया इस प्रतीक को, सारनाथ में वहां पर जो रखा गया है ये इसी का शीर्ष पार्ट है ना, शीर्ष पार्ट है। और इसमें देखा जाए तो चार शेर यहां पर बैठे हुए हैं ना, चार सिंह जो है, चार सिंह आपको यहां पर बैठे हुए दिखाई देंगे, लेकिन दोनों एक दूसरे के अपोजिट है, दो एक दूसरे के अपोजिट और दो एक दूसरे के अपोजिट, जिस कारण से हमें तीन ही दिखाई देता है, चार दिखाई नहीं देता। तो सारनाथ में जो अशोक का स्तंभ रखा गया है, इसी के शीर्ष भाग को भारत सरकार के द्वारा 26 जनवरी 1950 को, कब? 26 जनवरी 1950 को इसे राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में अपनाया गया था। कब? 26 जनवरी 1950 को। और कोई यहां पर बी कह रहा था 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास, 26 नवंबर या फिर 26 जनवरी उन्नीस सौ बावन, इसका सही उत्तर है 1950। 26 जनवरी 1950 को इसे राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में अपनाया गया है। और कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं कि कहां से लिया गया है, तो सारनाथ से। सारनाथ में जो अशोक का स्तंभ है उसी के शीर्ष भाग को हमने क्या कर लिया, तो अपना राष्ट्रीय प्रतीक बना लिया। और आप सभी ने देखा होगा यहां पर इसके नीचे क्या, तो भारत का देखा जाए, भारत का है ना राष्ट्रीय आदर्श वाक्य क्या है, वो है आपका सत्यमेव जयते। क्या है, तो इसी के नीचे लिखा रहता है सत्यमेव जयते। ये क्या है, भारत का राष्ट्रीय, भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य है सत्यमेव जयते। और कई बार प्रश्न में पूछे गए हैं कि ये सत्यमेव जयते जो है ये कहां से लिया गया है, तो ये लिया गया है मुंडकोपनिषद से। कहां से, तो मुंडकोपनिषद, ठीक है ना। तो मुंडकोपनिषद से सत्यमेव जयते शब्द लिया गया है। क्लियर है? आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, है ना, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है, अच्छा, ये क्वेश्चन था, मैंने पहले ही उत्तर बता दिया। सत्यमेव जयते शब्द कहां से लिया गया बताएं सभी लोग, है ना। ये तो अभी अभी हमने चर्चा कर लिया, अब इसमें तो कोई गलती होनी नहीं चाहिए। तो सत्यमेव जयते शब्द जो है ये कहां से लिया गया है? सत्यमेव जयते शब्द कहां से? तो अभी अभी हमने देखा कहां से, तो मुंडकोपनिषद से लिया गया है, ठीक है। ये एक बार नहीं, ये भी कम से कम पांच दस बार तो क्वेश्चन पूछे ही गए हैं, ठीक है। क्लियर है? क्लियर? मजा आ रहा है ना? एक बार सभी लोग बताएं, मजा आ रहा है ना? क्योंकि स्टेटिक जीके के ये वो पार्ट हैं जो आप सभी से बार बार प्रश्न के रूप में पूछे जाते रहे हैं और इनको छोड़ के तो जाना ही नहीं चाहिए, है ना। स्टेटिक जीके तो छोड़ के हम आगे जा ही नहीं सकते, ठीक। चलिए बढ़िया आगे, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। भारत का राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? Which is the national calendar of India? यहां पर कैलेंडर होगा तो ज्यादा सही। Which is the national calendar of India? Bharat का राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? शक संवत, लोधी संवत, विक्रम संवत या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए बताइएगा इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। भारत का राष्ट्रीय पंचांग क्या है? ठीक है, बताएंगे सभी लोग। और ये भी क्वेश्चन आप सभी से पूछे गए हैं। देखिए ऐसे क्वेश्चन देखें ना स्टेटिक जीके से, अगर जो सेक्शन आपका स्टेटिक जीके का है तो ये आपके लगभग 10 से 12 क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, ठीक है ना। 10 से 12 क्वेश्चन आपके स्टेटिक जीके से पूछे जाते रहे हैं। और ये साधारण शब्द होता है जो लगभग सबको पता होता है, इसमें हमें गलती नहीं करनी होती है। अगर इसमें गलती कर दिए तो हम बहुत सारे स्टूडेंट से बहुत ही पीछे चले जाएंगे, ठीक है ना। चलिए बहुत बढ़िया, सभी लोग यहाँ पर ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं शक संवत। और शक संवत जो है, शक संवत बिल्कुल है ना, बिल्कुल सही उत्तर हो जाता है। शक संवत जो है, शक संवत इसको भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर घोषित किया गया है। इसी को सरकारी सिविल कैलेंडर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सरकारी सिविल कैलेंडर, सरकारी सिविल कैलेंडर, ठीक है ना, ठीक है। तो सरकारी सिविल कैलेंडर के रूप में हम किसको जानते हैं? तो हम शक संवत को जानते हैं, याद रखिएगा। अब थोड़ा सा कंपेयरिंग देखें। चलिए आप सभी से एक प्रश्न है कि शक संवत के अनुसार अभी वर्तमान में कौन सा ईयर चल रहा है? सभी लोग कमेंट करके बताएंगे कि शक संवत के अनुरूप वर्तमान में कौन सा कैलेंडर चल रहा है, कौन सा ईयर चल रहा है। आइए यहां पर शक संवत की थोड़ी सी आप सभी को कंपेयरिंग करके दिखा दूं।
हम अभी जो वर्तमान में यूज कर रहे हैं 2023 जो चल रहा है, इसको हम क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं ग्रेगेरियन कैलेंडर। क्या बोलते हैं? ग्रेगेरियन कैलेंडर, ठीक है ना। जिसके अनुसार आज क्या है, तो इसके अनुसार आज अभी आ, देखा जाए तो 13 अक्टूबर है और 2023 का वर्ष आपका चल रहा है, ठीक है ना। ये हो गया। आइए थोड़ा सा यहां पर डिफरेंस करके दिखाते हैं। इसका मतलब आप समझिएगा, है ना, इसका मतलब समझिएगा शक संवत का थोड़ा सा एग्जांपल दिखाता हूं। अगर हम बात करें क्या चीज, तो इसका पहला महीना कौन होता है? तो पहला महीना कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं आप सभी से, अगर आप सभी लोग प्रश्न पत्र उठाकर देखे हो, है ना। पहला महीना जो होता है, पहला महीना कौन सा होता है? तो ये होता है आपका चैत्र। और ये एक बार नहीं कई बार प्रश्न पूछा गया है कि भारत के राष्ट्रीय पंचांग जो है, राष्ट्रीय कैलेंडर जो है, इसकी शुरुआत किस महीने से होती है? तो ये चैत्र के महीने से होती है। और अगर हम बात करें एक चैत्र, एक चैत्र अठारह सौ नवासी, ठीक है, या फिर हम पहले ग्रेगोरियन से एक बार कंपेयरिंग करके देखें, है ना, तो यहां पर हम बात कर ले एक मार्च उन्नीस सौ सत्तावन, इसका मतलब क्या हुआ शक संवत में? तो इसका मतलब हो गया मार्च नहीं, ये इसमें 22 आएगा, ठीक है ना, तब जाके हमारा बराबर होगा। 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन बराबर क्या हो जाएगा हमारा एक चैत्र, एक चैत्र अठारह सौ, एक चैत्र अठारह सौ उनासी, है ना। ये दोनों क्या है, एक ही दिन है, लेकिन ये क्या है, ये आपका ग्रेगोरियन में है और इसकी बात कर ले तो ये आपके शक संवत में है। अर्थात डिफरेंस की बात कर ले तो 18 वर्ष पहले, है ना, 18 वर्ष पहले इसका डिफरेंस चला जाता है। अर्थात अभी वर्तमान में देखे, अभी वर्तमान में देखे जो हमारा 2023 चल रहा है, अगर हम पूछे कि शक संवत के अनुसार अभी क्या चल रहा है तो 1945, है ना। अभी हम बात कर ले वर्तमान में, वर्तमान में क्या चल रहा है तो 1945 ईस्वी चल रहा है। किसके अनुसार? तो ये चल रहा है शक संवत के अनुसार। तो शक संवत के अनुसार हम अभी 1945 में क्लास कर रहे हैं। और 12 महीने कौन कौन से? तो सबसे पहला चैत्र होता है, है ना, फिर वैशाख, फिर ज्येष्ठ, फिर आषाढ़, फिर श्रावण, फिर भाद्रपद जिसे गांव में हम भादो बोलते हैं, ठीक है, उसके बाद अश्विन, फिर कार्तिक, फिर अगहन बोलते हैं इसको, मूल रूप से शुद्ध रूप से अग्रहारण्य कहा जाता है। फिर आपका हो जाएगा पौष, फिर माघ और फिर फागुन आता है। तो फागुन जो है अंतिम महीना है और चैत्र जो है ये आपका पहला महीना है। क्वेश्चन आपके यहां से भी पूछे गए हैं। वही बात करें विक्रम संवत की, ये भी पूछा गया कि विक्रम संवत को अगर हम कंपेयरिंग करें ग्रेगोरियन कैलेंडर के माध्यम से तो हम क्या कह सकते हैं? तो ये वर्तमान से प्लस में सत्तावन वर्ष होता है। तो अगर हम बात करें हम 2023 में और सत्तावन जोड़ दें तो सात तीन दस और पांच तीन आठ यानी कि 2080 में विक्रम संवत के अनुसार हम 2080 में चल रहे हैं, शक संवत के अनुसार 1945 में चल रहे हैं और ग्रेगोरियन कैलेंडर के अनुसार हम 2023 में चल रहे हैं। ये यहाँ पर डिफरेंस है। आशा करता हूं सभी लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब इसमें कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं होगा। अच्छा, ये याद ही नहीं, याद करवा दे क्या लिख दे, है ना, लिख लीजिएगा। यहां पर 12 महीने कौन कौन से, सबसे पहला कौन सा महीना हो गया? चैत्र। सभी लोग लिख लेंगे क्योंकि यहां से प्रश्न आपका आता है और आपको पता भी होना चाहिए, जो भी चीजें हमारी नेशनल है, राष्ट्रीय, इसके बारे में पता होना चाहिए। दूसरा महीना जो होता है इसको हम क्या बोलते हैं? वैशाख बोलते हैं, ठीक है। तीसरा महीना जो होता है इसको हम क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं ज्येष्ठ, है ना। चौथा महीना जो है, चौथे महीने को हम बोलते हैं आषाढ़। क्या बोलते हैं? आषाढ़, है ना। पांचवें महीने की बात करें, पांचवें महीने को हम बोलते हैं श्रावण, है ना, जिसे शॉर्ट में हम सावन बोलते हैं, है ना। तो श्रावण जो है ये आपका क्या हो गया? ये आपका पांचवा महीना हो गया, ठीक है ना। छठवां महीना की बात करें, ये हो गया आपका भाद्रपद। इसी को हम सामान्यतः भादो बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इसको हम भादो बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम सावन बोल लेते हैं, है ना। गांव में देखा जाए तो इसको सावन बोला जाता है, इसको देखा जाए तो इसको जेठ बोला जाता है, ठीक है ना। इसको आषाढ़, है ना, इसको चैत बोलते हैं ना। क्या बोलते हैं? चैत या चैत भी बोलते हैं भोजपुरी में, ठीक है ना। छह महीने याद हो गए, चैत, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, छह याद हो गए। फिर से रिकॉल कर दूं, चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, ठीक है। उसके बाद अगला, है ना, सातवां महीना लिखेगा। सातवां कौन सा है? सातवां है आपका अश्विन। क्या है? अश्विन, है ना। तो भादो के बाद इसको देखा जाए तो क्या कहा जाता है? कुआर कहा जाता है, है ना। गांवों में सामान्यतः इसको कुआर बोलते हैं। जो अश्विन है, अश्विन को क्या बोलते हैं? कुआर बोलते हैं। फिर कार्तिक, है ना। तो आठवां जो महीना है इसको हम क्या बोलते हैं? कार्तिक बोलते हैं। सामान्यतः गांव में कार्तिक बोलते हैं। तो जो गांव में आप लोग सुनते होंगे ना, वो मैं इधर लिख रहा हूं, थोड़ा सा डिफरेंस अगर कोई है तो उस चीज को मैं इधर लिख रहा हूं, आप सभी लोग याद रखिएगा, ठीक है ना। तो ये जो हमारा मूल रूप से भोजपुरी भाषा है, क्षेत्रीय भाषा है उस रूप में, लेकिन मूल रूप से देखा जाए तो ये इसका ओरिजिनल शब्द ये हो गया। आठ हो गया कार्तिक, है ना। इसके बाद नौवा, है ना, अग्रहारण, ठीक है, इसको हम अगहन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आ, या फिर इसके लिए आ, देखा जाए तो एक और शब्द यूज किया जाता है, अग्रहायण, है ना, अग्रहायण भी इसको बोलते हैं। तो अग्रहायण हो गया, है ना। इसी को देखा जाए तो भोजपुरी में हम अगहन बोल लेते हैं। क्या बोल लेते हैं? अगहन। जो हमारी दादी दादा लोग जो बोलते हैं वो क्या बोलते हैं? अगहन बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद दसवां महीना जो आता है इसको हम क्या बोलते हैं? अगहन के बाद, है ना, पूस। तो इसको हम बोलते हैं पौष। क्या बोलते हैं? पौष बोलते हैं, है ना। सामान्यतः इसको हम पूष कह लेते हैं। और आप सभी ने पढ़ा होगा पूष की रात, है ना। कहानी पढ़ा है ना सभी ने, पूष की रात, तो यही पूष है। इसके बाद ग्यारहवां महीना जो आता है इसको हम क्या बोलते हैं? माघ बोलते हैं। माघ को माघी बोला जाता है। और फिर बारहवां महीना जो है इसको हम क्या बोलते हैं? फाल्गुन, है ना। सामान्यतः इसको फागुन हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फागुन बोलते हैं। तो आशा करता हूं अब इसमें किसी को कोई भी डाउट नहीं होगा। ये बारह महीने हैं, चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, अश्विन, कार्तिक, अग्रहायण, है ना, पौष, माघ और फागुन। ये बारह महीने हैं। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल वाले ये नहीं है। तो आशा करता हूं सभी लोगों ने इसको नोट डाउन कर लिया होगा। अब इसमें किसी को भी डाउट नहीं होगा, ठीक है, है ना। शुरुआत जो होती है मार्च के महीने से होती है। बाईस मार्च को एक चैत्र कहा जाता है। तो चैत्र का महीना जो है बाईस मार्च से आपका प्रारंभ होता है। और ये वैज्ञानिक स्तर पर क्या है? वैज्ञानिक स्तर पर इसको बनाया गया है। ये किसके आधार पर? तो चंद्र के रोटेशन के आधार पर इसको डिजाइन किया गया है। और इसी कारण से आप सभी को पता होगा अट्ठाईस दिन में ही होता है, है ना। एक चक्कर अट्ठाईस दिन आप सभी को पता ही है। और ये जो आपका दो दिन तीन दिन जो बचते रहता है महीने में, बचते बचते एक समय ऐसा आता है कि एक पूरा का पूरा महीना जो होता है डबल हो जाता है। जिससे इस महीने में, इस वर्ष में देखा जाए तो सावन दो महीने लगा था। तो क्यों लगता है? क्योंकि चंद्रमा पर आधारित है, अट्ठाईस दिन का ही इसका रोटेशन होता है। लेकिन दिन हमने ग्रेगोरियन में तीस और इकतीस का बना रखा है, तो ये दो और तीन दिन जो एक्स्ट्रा होता है करते करते एक महीना बन जाता है, तो हम उसको एक महीना एक्स्ट्रा कर देते हैं, जिसका मूल कारण क्या है? चंद्रमा पर आधारित होना। तो आशा करता हूं यह भी आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन कि भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ का वैज्ञानिक नाम क्या है, है ना। भारत का राष्ट्रीय पशु जो है बाघ है और इसका वैज्ञानिक नाम क्या है सभी लोग बताएंगे। Felis leo, Panthera tigris, Elephas maximus या फिर ओविस एरिस। क्या हो जाएगा इसका उत्तर बताएं सभी लोग। चलिए सभी लोग बताएंगे। भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है और बाघ का वैज्ञानिक नाम क्या है? चलिए बी के साथ सभी लोग जा रहे हैं पेंथेरा टिग्रिस, बिल्कुल सही है ना। पेंथेरा टिग्रिस जो है ये हमारे राष्ट्रीय पशु जो बाघ है इसका वैज्ञानिक नाम है, ठीक है ना, याद रखेगा। बात करें इसे घोषित कब किया गया, इसके रा, इसे राष्ट्रीय पशु है ना, राष्ट्रीय पशु के रूप में घोषित कब किया गया? ये किया गया उन्नीस सौ तिहत्तर में, है ना, उन्नीस सौ तिहत्तर में इसे घोषित किया गया। किस रूप में? राष्ट्रीय पशु के रूप में। साथ ही साथ अगर पूछे कि भारत का राष्ट्रीय प्राणी क्या है, भारत का राष्ट्रीय प्राणी, तो भारत का राष्ट्रीय प्राणी भी आपका क्या हो जाएगा?
बाघ हो जाएगा, जिसे पेंथेरा टिग्रिस के रूप में जाना जाता है। तो भारत का राष्ट्रीय प्राणी भी बाघ है, राष्ट्रीय पशु भी क्या है आपका? बाघ है ना। पशु प्राणी लगभग एक जैसे ही है, तो राष्ट्रीय प्राणी भी रहे तब भी हमारा क्या होगा, यहाँ पर बाघ ही उत्तर हो जाएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन कि भारतीय रुपए, ये जो आप डिजाइन देखते हैं ये हमारा क्या है, सिंबल है भारतीय रुपए का। इसका मतलब क्या हो गया, इंडियन रुपीज, जिसे आईएनआर कहा जा रहा है। आईएनआर को हमने डिजाइन बना दिया। ये जो डिजाइन है देखा जाए तो किससे जुड़ा हुआ है, तो अंग्रेजी में आप सभी ने आर देखा होगा, है ना, आर है, और साथ ही साथ हिंदी का क्या है, र है। तो देखिएगा दोनों को मिलाकर इधर क्या हो गया, आर हो गया, और हिंदी का र हो गया, ठीक है ना। तो इधर क्या हो गया, र हो गया, इधर हिंदी का आर हो गया, दोनों को हमने क्या किया, मिलाया, और मिलाकर हमने एक ये सिंबल बना दिया जो आपके इंडियन रुपीज जो है इसका क्या है, सिंबल है। और वैश्विक स्तर पर अगर रुपये का प्रचार प्रसार करना है तो एक लोगो, एक सिंबल होना अति आवश्यकता। तो ये हमने यहाँ पर सिंबल बना दिया है, है ना। कब, तो आप सभी को पता होगा कि भारत सरकार के द्वारा इसे 15 जुलाई 2010 को अपनाया गया था। कब, तो 15 जुलाई 2010 को अपनाया गया है ना। 2010 को सरकार ने इसे अपनाया है ना, सरकार ने इसे अपनाया। अब बात यहां पर यह आ जाती है कि इस चिन्ह का डिजाइन किसके द्वारा किया गया है। ऑप्शन है उदय कुमार, मेजर विक्रम, रेहान सिंह या फिर तुलसी राम। क्या हो जाएगा इसका उत्तर? चलिए बताएंगे सभी लोग इसका उत्तर क्या हो जाएगा। चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है ना, बहुत बढ़िया। इसका डिजाइन जो है ये उदय कुमार के द्वारा किया गया है, ठीक है ना। तो इसके डिजाइनकार कौन है, उदय कुमार है। कैसे बनाए, तो अंग्रेजी के आर और हिंदी का र, है ना, दोनों का इन्होंने क्या किया, मिश्रण किया, और मिश्रण करके यहां पर एक सिंबल बना दिया। यही भारतीय मुद्रा जो है इसका क्या है, प्रतीक चिन्ह है। किसके द्वारा, तो उदय कुमार के द्वारा डिजाइन किया गया है। 15 जुलाई 2010 को इसे रुपए के चिन्ह के रूप में अपनाया गया था। ये डेटा सबको याद रखने हैं, ठीक है ना। बढ़े आगे, आइए अगला क्वेश्चन कि भारत की राष्ट्रीय नदी कौन सी है। भारत की राष्ट्रीय नदी कौन सी है, which is the national river of India. चलिए बताएंगे, नर्मदा नदी, गंगा नदी, सिंधु नदी या फिर ब्रह्मपुत्र नदी। राष्ट्रीय नदी, भारत की राष्ट्रीय नदी कौन सी है, सभी लोग बताएंगे।
चलिए क्या होगा इसका उत्तर? और सेशन मजेदार लग रहा हो तो सभी लोग सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक करेंगे और शेयर भी करेंगे, है ना। लाइक और शेयर दोनों ही आप सभी को करना है, तभी तो ज्यादा से ज्यादा मजा आएगा। चलिए बताएंगे सभी लोग यहाँ पर उत्तर क्या हो जाएगा, भारत की राष्ट्रीय नदी कौन सी है? चलिए बी के साथ सभी लोग जा रहे हैं जो कि बिल्कुल सही उत्तर है, गंगा नदी, है ना। गंगा नदी जो है ये भारत की राष्ट्रीय नदी है। बात करें इससे कब, है ना, तो आप सभी को पता होगा गंगा के बारे में, है ना। गंगा की बात करें तो भारत की सबसे पवित्र नदी माना जाता है ना, पवित्र नदी, है ना, पवित्र नदी माना जाता है। कहा जाता है कि गंगा में नहा लीजिए आपके सारे पाप जो है क्या हो जाएंगे, धुल जाएंगे। और आप सभी को पता होगा कि गंगा नदी जो है कहां से, तो गंगोत्री हिमनद जो है, गंगोत्री हिमनद से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में जाकर, है ना, बंगाल की खाड़ी में जाकर अपना जल गिराती है। और इस क्रम में ये 2525 किलोमीटर, 2525 किलोमीटर की दूरी तय करती है। आप सभी को पता होगा। और आप सभी को पता होगा कि गंगा की सफाई के लिए, इसका पुनरुद्धार करने के लिए नमामि गंगे प्रोजेक्ट चलाया गया। और नमामि गंगे प्रोजेक्ट के तहत अगर हम बात कर लें तो इसी के तहत आप सभी को पता होगा कि नवंबर 2008 में, कब, तो नवंबर 2008 में इसे राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया, ठीक है ना। तो राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया कब, तो नवंबर के महीने में 2008 में, है ना। तो नमामि गंगे जो परियोजना चल रही थी, इसी के क्रम में नवंबर 2008 में भारत सरकार के द्वारा इसे राष्ट्रीय नदी का दर्जा दिया गया है। तो कब दिया गया यह भी याद रखिएगा, नवंबर 2008 में। 2525 किलोमीटर लंबी है, बंगाल की खाड़ी में जल गिराती है, गंगोत्री हिमनद से निकलती है और इसी को भारत का राष्ट्रीय नदी का दर्जा दिया गया है। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है? What is the national aquatic animal of India? और ऑप्शन है आपका डॉल्फिन, शार्क, वेल या फिर स्टारफिश। चलिए बताइएगा इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है, है ना, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है? चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, है ना, मजा आ रहा है ना सभी को। इसी को कहते हैं स्टेटिक जीके, आपकी एकदम कमाल के स्टेटिक जीके मैं करवा देने वाला हूं। चलिए सभी लोग यहां पर ऑप्शन ए के साथ आ रहे हैं, कुछ लोग यहां पर सी भी है, सी नहीं है, वेल नहीं है, है ना, वेल नहीं है, ये है आपकी डॉल्फिन। और डॉल्फिन में भी पूछा जाए कौन सी, तो गंगा डॉल्फिन, है ना। डॉल्फिन में भी पूछे कौन सी, तो गंगा डॉल्फिन जो है इसी को राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में घोषित किया गया है, है ना। अगर हम यहां पर बात करें डॉल्फिन की, है ना, आइए थोड़ा सा डॉल्फिन के संदर्भ में भी हम यहाँ पर पढ़ाई कर लें, है ना, क्या कहा जा सकता है डॉल्फिन के संदर्भ में। तो सबसे विशेष बात यह है कि ये मीठे जल में रहती है। कहां रहती है? मीठे जल में रहती है, यानी कि जो सागर महासागर है, जो नमकीन है, उसमें डॉल्फिन आपको नहीं पाई जाती। और गंगा में पाई जा रही है, इसका मतलब क्या है कि गंगा की स्वच्छता को यह दर्शा रही है कि गंगा हमारी स्वच्छ है और इसलिए आपको यहां पर ये डॉल्फिन दिखाई दे रही है। तो मीठे जल का जो डॉल्फिन है, इसी को हमने क्या किया है, तो राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में घोषित किया है। इसकी बात करें तो ये एक प्रकार की स्तनधारी जंतु है। कैसी? तो स्तनधारी जंतु है, आप सभी को पता होगा। साथ ही साथ भारत में देखा जाए तो इसकी कंडीशन जो है ये क्रिटिकल है, संकट, संकटापन्न स्थिति में है, इसलिए इसको सुरक्षित भी किया गया है। किसके तहत? तो वन्य जीव है ना, वन्य जीव संरक्षण है ना, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, संरक्षण अधिनियम 1972 जो है इसके तहत क्या किया गया है, इसको संरक्षित भी किया गया है। और आप सभी को पता होगा बिहार के मुख्यमंत्री कौन? नीतीश कुमार। नीतीश कुमार जी के सुझाव पर ही चार अक्टूबर, 4 अक्टूबर 2009 को इसे राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में घोषित किया गया, है ना, राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में घोषित किया गया, आप सभी को पता ही होगा, है ना। और डॉल्फिन के रिसर्च के लिए हमने रिसर्च केंद्र कहां स्थापित किया है? करंट अफेयर में पढ़ा है ना, फटाफट सभी लोग कमेंट करके बताएंगे कि डॉल्फिन पर रिसर्च के लिए, है ना, हमने कहां पर रिसर्च सेंटर बनाया हुआ है। तो याद रखिएगा 4 अक्टूबर 2009 को राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में घोषित किया गया। किसके सुझाव पर? तो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के सुझाव पर। और इस समय देखें तो प्रधानमंत्री कौन? तो उस समय हमारे मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री हुआ करते थे और इन्हीं के द्वारा इसे घोषित किया गया है। तो ये सारी डेटा आप सभी लोग याद रखेंगे। बहुत बढ़िया है ना, बहुत बढ़िया है, ठीक है ना। चलिए बहुत बढ़िया, आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर कि राष्ट्रीय फल आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? What is the scientific name of the national fruit mango? और ऑप्शन है आपका Punica granatum, Mangifera indica, Vitis vinifera या फिर फिकस कैरिका। बताएंगे सभी लोग हमारा राष्ट्रीय फल क्या है? राष्ट्रीय फल है आम, और आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? ये भी कई बार आप सभी से प्रश्न पूछे गए हैं। आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? आम का वैज्ञानिक नाम क्या है?
बिल्कुल बिल्कुल, हम तो आप लोग कहाँ छोड़ने वाले, कभी नहीं छोड़ने वाले, है ना, हम आप सभी को कभी भी नहीं छोड़ने वाले। देखिएगा ये अड्डा एक प्लेटफॉर्म है जो आपको हमसे जोड़ी हुई है, लेकिन हमारा जो जुड़ाव है ना, इसमें प्लेटफॉर्म के मायने अब नहीं रखना है, चाहे हम कहीं भी रहें आप सभी से जुड़े ही रहेंगे, ठीक है ना, क्लियर। तो टेंशन नहीं लेना है, बस अभी जब तक यहाँ है तब तक पढ़ते रहिए, फिर कहीं मिलेंगे, लेकिन पढ़ते पढ़ाते ही मिलेंगे आप सभी को, ठीक है ना। तो टेंशन आप सभी को नहीं लेना है। इसका सही उत्तर क्या होगा? सभी लोग बी के साथ जा रहे हैं, जो कि बिल्कुल सही उत्तर है, मैंजीफेरा इंडिका। तो मैंजीफेरा इंडिका जो है ये हमारे राष्ट्रीय फल आम का वैज्ञानिक नाम है। आइए अगला प्रश्न कि भारत की राजभाषा क्या है? What is the official language of India? Hindi, Tamil, Telugu या फिर मराठी। राजभाषा, देखिएगा दो शब्द आप सभी को देखने को मिलता है, एक राष्ट्रभाषा, एक राजभाषा। राष्ट्रभाषा की बात कर ले तो भारत की कोई भी राष्ट्रभाषा नहीं है, क्योंकि भारत जो है ये विविधता में एक राष्ट्र के रूप में आप सभी को दिखाई देता है, इसलिए भारत की कोई राष्ट्रभाषा है नहीं, राजकीय भाषा है, ऑफिशियल लैंग्वेज है। और ये क्या है हमारी? तो ये है हमारी हिंदी। तो जितने लोग ऑप्शन ए के साथ हैं सभी बिल्कुल सही है। हिंदी जो है, हिंदी हमारी क्या है? राजभाषा है, ऑफिशियल लैंग्वेज है। अगला प्रश्न कि भारत का राष्ट्रीय धरोहर पशु निम्न में से कौन सा है? Which is the following is the national heritage animal of India? National heritage animal of India कौन है भैया? बाघ है, जिराफ है, या फिर एशियाई हाथी है, या फिर चीता है? बताएंगे सभी लोग कि भारत का राष्ट्रीय धरोहर पशु निम्न में से कौन सा है। चलिए बताएंगे सभी लोग इसका उत्तर क्या होगा। भारत का राष्ट्रीय धरोहर पशु निम्न में से कौन सा है? चलिए डी ए सी सारे आ रहे हैं, इसमें है ना गड़बड़, इसमें हो गया ना गड़बड़, चीता नहीं है, याद रखिएगा ये है हाथी, है ना, तो एशियाई हाथी है ना, तो हाथी जो है, और हाथी में भी जो एशियाई हाथी है इसको भारत सरकार के द्वारा, भारत सरकार ने देखिएगा बात करें कब इसे घोषित किया गया, अगर हम हाथी की बात कर लें तो हाथी हमारी क्या है, इसको हमने राष्ट्रीय धरोहर पशु के रूप में, है ना, राष्ट्रीय धरोहर पशु, ठीक है ना, राष्ट्रीय धरोहर पशु के रूप में हमने घोषित किया हुआ है। कब किया? तो यह हमने किया है 2010 में, और किसके द्वारा किया गया? तो पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा। किसके द्वारा? तो पर्यावरण, ठीक है ना, लिख लीजिएगा यहां पर पर्यावरण मंत्रालय जो है, पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा 2010 में इसको राष्ट्रीय धरोहर पशु अर्थात नेशनल हेरिटेज एनिमल के रूप में घोषित किया गया है, ठीक है ना। चलिए आज का अंतिम प्रश्न देखते हैं। आज का अंतिम प्रश्न कि भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? Who is the author of India's national song Vande Mataram? और ऑप्शन है आपका लाल बहादुर शास्त्री, रविंद्रनाथ टैगोर, बंकिम चंद्र चटर्जी या फिर सुभाष चंद्र बोस। चलिए बताइएगा इसका सही उत्तर क्या होगा। और ये आज का अंतिम प्रश्न। और साथ ही साथ सेशन अच्छा लगा हो तो सभी लोग सेशन को लाइक और शेयर अवश्य ही कर दीजिएगा, क्योंकि इसकी आवश्यकता होती है। यही चीज तो हमें मोटिवेट करता है, और ये चीज नहीं रहेगी तो फिर हमारा मोटिवेशन कहाँ से आएगा। हम हर क्लास में शुरुआती दौर में मोटिवेशन ही लेकर आते हैं, मोटिवेट करते रहते हैं। हम किससे मोटिवेट होते हैं? तो वहां पर लिखा हुआ जो वाचिंग नाउ वाला जो शब्द है ना, कि इतने लोग देख रहे हैं, ये चीजें है ना, और लाइक बटन जो है ना, वो चीजें हमें क्या करती है, मोटिवेट करती है। चलिए इसका सही उत्तर बंकिम चंद्र चटर्जी, जो कि बिल्कुल सही उत्तर है। बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा हमारे जो राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम वो लिखा गया है, ठीक है ना। कितने लोगों को याद है वंदे मातरम? सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम सस्य श्यामलाम मातरम वंदे मातरम, कितने लोगों को याद है? शुभ्र ज्योत्सना पुलकित यामिनी, है ना, कितना जबरदस्त है। और ये आज का नहीं, ये तीसरी कक्षा में का रटा हुआ है, क्योंकि बचपन में रटे ही जाते थे ज्यादा चीजें, और उस समय का देखा हुआ, रटा हुआ, पढ़ा हुआ आज तक याद है। क्योंकि बचपन में हमने इतनी रटाइया की है कि वो कभी भूल ही नहीं सकते। A for apple, B for ball, C for cat, ये सब हमारा उसी टाइम का रटा हुआ है। पहाड़ा भी है ना, 20 तक पहाड़े जो याद है, गिनती जो याद है, वो सब उसी टाइम का रटा हुआ है। और उस टाइम का जो हमारा मेहनत है वो हम कभी भूल ही नहीं पाए हैं, ठीक है ना। चलिए तो इसी के साथ, इसी के साथ सेशन है ना। अब देखिएगा, अब अड्डा से जब जाने ही वाले हैं तो फिर पेड बैच में कैसे पढ़ाएंगे, है ना। देखिए अड्डा वाले कर क्या रहे हैं, एक तो पहले नोटिस भेज दिए भैया आपकी ये पीरियड जो है समाप्त की जाती है, सेपरेट किया जाता है आपको, और ऊपर से मैनेजर महोदय कॉल करके बोल रहे हैं कि टेंशन मत लीजिए, आपको नहीं हटाया जाएगा। भैया जो ऑफिशियल प्रूफ है आपने भेज दिया कि आपकी कहानी खत्म कर दी गई है, और आप यहाँ पर वोकल तरीके से बोलेंगे कि आपकी कहानी खत्म नहीं की गई है, तो हम कैसे मान लेंगे, ठीक है ना। तो ये गेम खेला जा रहा है, देखिए गेम कब तक चलता है। मेरी क्लास रात में मैं देख के सोया था कि सुबह वाली क्लास 7 बजे वाली मेरी शेड्यूल है, है ना, सुबह 7 बजे वाली क्लास शेड्यूल है, ये मैं देख के सोया था। तभी मैं सुबह सुबह उठ के 3 बजे सुबह उठ के 7 बजे वाली current affairs जो है उसको तैयार करता हूँ। उतने सुबह उठ के तैयार किया और 6:45 पर जब मैं यहाँ पर यूट्यूब पर देख रहा हूँ, मेरी क्लास ही नहीं है।
ठीक है। मन तो किया था कि अपने चैनल पे स्टार्ट कर दे, लेकिन सोचा कि अभी देख लेता हूं, आज फ्राइडे है, कल सैटरडे, अगर नहीं होगा तो मंडे को हम अपने चैनल पे पढ़ाएंगे, लेकिन पढ़ाना तो नहीं छोड़ सकते। जो डेली करंट अफेयर की लत लग गई है आपको और हमें, ये कभी भी मैं नहीं छोड़ने वाला, रेगुलर इसको रखेंगे, तो टेंशन नहीं लेना है, बस आप सभी लोग मुझसे जुड़े रहेंगे, है ना। हम तो बस हैं, आप लोग हमारे दिल में बसते हैं, हम आपके दिल में बसते हैं, बाकी प्लेटफॉर्म कोई भी रहे, रहेंगे तो साथ ही, ठीक है। और चलिए इसी के साथ सेशन की आ, समाप्ति करते हैं, फिर मिलेंगे चार बजे। चार बजे वाली सेशन जो है शेड्यूल है, है ना, चार बजे वाली सेशन जो है शेड्यूल है। यहाँ पर बिहार राज्य विशेष करेंगे, है ना, बिहार राज्य विशेष करेंगे, तो सभी लोग यहाँ पर भी अवश्य उपस्थित होइएगा। मिलते हैं वहां पर, फिलहाल के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।